Hello everyone, I am Sakshi Rajput and स्वागत है आप सभी का bsppharmacy पे। गाइस आज का मेरा मेनली वीडियो जो होने वाला है वो होने वाला है बी फार्म के जो लास्ट ईयर के स्टूडेंट है जिनकी बी फार्म कंप्लीट होने वाली है, क्योंकि कॉलेजेस वगैरह लग नहीं रहे हैं तो कोई गाइडेंस नहीं है कि आप mpharma में एडमिशन कैसे लें, क्या लें, कौन कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कौन सा सब्जेक्ट आपके लिए सही रहेगा, किस सब्जेक्ट के अंदर आपको कितने जो को सब्जेक्ट है वो पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। क्योंकि यहाँ पे आ जाती है आपके चॉइस की बात कि आपको कौन सा सब्जेक्ट चूज करके उसके साथ mpharma में जाना है, ठीक है। तो इसी के ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे गाइस। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे course curriculum for M pharma. Course आप कौन सा चूज कर सकते हैं, कैसे चूज कर सकते हैं mpharma के लिए, इसके ऊपर आज हम डिस्कस करेंगे, राइट। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल दिया हुआ है mpharma इन फार्मास्यूटिक्स। अगर आप mpharma करना चाहते हैं फार्मास्यूटिक्स में, गाइस मैं एक चीज यहाँ पे क्लियर कर देना चाहती हूँ आपको कि मींस मैं आपको ये तो नहीं बोल सकती कि आप किस डिपार्टमेंट में जाएं, आप कौन सा सब्जेक्ट चूज करें, क्योंकि आपको यहाँ पे मौका मिला है अपने इंटरेस्ट के हिसाब से सब्जेक्ट चूज करने का, ठीक है। तो जिस भी सब्जेक्ट में आपका इंटरेस्ट हो आप उसकी साइड जा सकते हैं। ऐसा कोई पर्टिकुलर नहीं है कि हाँ स्कोप किसी भी, जैसे आप फार्मास्यूटिक्स से करते हैं तो इसमें कम स्कोप है या फिर फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से करते हैं तो उसमें ज्यादा स्कोप है, ऐसा नहीं होता है। स्कोप सब में बराबर ही है, ठीक है। मास्टर्स आप किसी में भी करें, बस मास्टर्स का मतलब होता है कि आप खुद का परफेक्शन किस में दे सकते हैं, आप खुद परफेक्ट कौन से सब्जेक्ट में है। इसीलिए आपको 4 साल जो पढ़ के आए हैं आप, उसमें आपने अगर चूज कर लिया कि आपका इंटरेस्ट इस सब्जेक्ट में है तो आप उसी सब्जेक्ट के साथ आगे जाइए। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि आप मेरे अकॉर्डिंग या फिर किसी दूसरे के अकॉर्डिंग आप चूज करें कोई भी सब्जेक्ट, आप अपने अकॉर्डिंग चूज कीजिए जो आपको अच्छा लगे, ठीक है। मैं आज बताऊंगी आपको कि किस सब्जेक्ट के अंदर आपको कौन कौन से को सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ठीक है, कौन कौन से सिलेबस के अंदर सब्जेक्ट आएंगे। जैसे कि आप mpharma करना चाहते हैं फार्मास्यूटिक्स से, तो इसके अंदर आपको कौन कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने पड़ेंगे, इसके अंदर क्या पढ़ना पड़ेगा, ये सारी चीजें मैं आपके लिए क्लियर कर दूंगी, तो आपको ईजी हो जाएगा चूज करना कि आप किस सब्जेक्ट के साथ जाना चाहते हैं, राइट। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहला जो है, अगर आप फार्मास्यूटिक्स से mpharma करना चाहते हैं तो इसमें आपको पढ़ना पड़ेगा first modern pharmaceutical analytical technique. उसके बाद दूसरा जो सब्जेक्ट होगा वो होगा ड्रग डिलीवरी सिस्टम। थर्ड जो सब्जेक्ट होगा वो होगा मॉडर्न फार्मास्यूटिक्स। फोर्थ जो सब्जेक्ट होगा वो होगा रेगुलेटरी अफेयर्स। फिफ्थ जो होगा वो होगा मोलिक्यूलर फार्मास्यूटिक्स या फिर नैनोटेक एंड टारगेटेड DDS, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सिक्स्थ जो सब्जेक्ट होगा advance biopharmaceutics and pharmacokinetic. Then आपका होगा सेवंथ जो सब्जेक्ट होगा computer aided drug delivery system.
एट्थ जो सब्जेक्ट होगा वो होगा कॉस्मेटिक एंड कॉस्मेटिस्यूटिकल्स। तो ये कुछ सब्जेक्ट से आपके जो कि फार्मास्यूटिक्स से अगर आप mpharma करते हैं तो इन सब्जेक्ट के साथ आपको स्टडी करनी पड़ेगी। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें M pharma in industrial pharmacy, अगर आप mpharma करना चाहते हैं इंडस्ट्रियल फार्मेसी से, ठीक है, इंडस्ट्रियल फार्मेसी के साथ आप जाना चाहते हैं तो इसमें मैं बता देती हूँ कौन कौन से सब्जेक्ट की आपको स्टडी करनी होगी। फर्स्ट है आपका modern pharmaceutical analytical technique pharmaceutical, ठीक है, मॉडर्न फार्मास्यूटिकल एनालिटिकल टेक्निक के साथ फर्स्ट सब्जेक्ट होगा आपका। सेकंड होगा आपका फॉर्मुलेशन डेवलपमेंट, थर्ड होगा आपका novel drug delivery system, fourth होगा आपका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट, नेक्स्ट होगा आपका fifth advanced biopharmaceutics and pharmacokinetic, then होगा आपका सिक्स्थ जो सब्जेक्ट होगा वो होगा scale up and technology transfer, seventh जो सब्जेक्ट होगा वो होगा फार्मास्यूटिकल प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी, एट्थ जो सब्जेक्ट होगा वो होगा एंटरप्रेन्योरिज्म मैनेजमेंट, ठीक है। तो समझ में आया, ये 8 सब्जेक्ट आपको इंडस्ट्रियल फार्मेसी के अंदर पढ़ने हैं। तो इन सब्जेक्ट के साथ आपको अगर आप इंडस्ट्रियल फार्मेसी में जाना चाहते हैं तो ये 8 सब्जेक्ट आपको वहां पढ़ने पड़ेंगे। अब आप अपने अकॉर्डिंग देख लीजिए कि क्या आपका इंटरेस्ट इन सब्जेक्ट्स में है, क्या आपको मजा आता है ये सब्जेक्ट्स पढ़ने में। Then अगर मैं बात करूं नेक्स्ट आपका आ जाता है M pharma in pharmaceutical chemistry. देखिए फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री में मैं मानती हूँ कि स्कोप थोड़ा ज्यादा हो जाता है। स्कोप इसलिए थोड़ा ज्यादा हो जाता है क्योंकि फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से ज्यादा बंदे जो हैं वो आपकी एम फार्म करते नहीं है, और फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का स्कोप भी जो मोस्टली ज्यादा होता है वो कहाँ होता है, अकेडमिक्स में होता है। एज अ लेक्चरर आपको बहुत अच्छी जॉब मिल सकती है अगर आप फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से mpharma कर लेते हैं, क्योंकि केमिस्ट्री से ज्यादा बंदे करते नहीं है और इसीलिए जॉब अपॉर्चुनिटी भी आपके लिए ज्यादा हो जाती है एकेडमिक्स के लिए, ठीक है। अगर आपके रिज्यूम में फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री से आप एम फार्म है तो एक अलग ही इंप्रेशन होता है, ठीक है। अदरवाइज ऐसा कोई ज्यादा मेजर डिफरेंस नहीं है सब में, सबका अलग अलग स्कोप है। लेकिन ऐसा मैंने आपको एकेडमिक्स बताया कि अगर आप एकेडमिक्स में जाना चाहते हैं तो आप कोई डिफरेंट सब्जेक्ट चूज करें, कोई टिपिकल सा सब्जेक्ट चूज करें जिसके टीचर्स कम मिलते हो, ठीक है, जिसे बंदे बहुत कम करते हो, तो इस टाइप से। उसके बाद देखिए इसमें आपको क्या क्या पढ़ना पड़ेगा फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री के अंदर। मॉडर्न फार्मास्यूटिकल एनालिटिकल टेक्निक्स, दूसरा है advance organic chemistry first, then आपका एडवांस मेडिसिनल केमिस्ट्री, then आपका chemistry of natural products, then है आपका जो फिफ्थ है वो है एडवांस स्पेक्ट्रल एनालिसिस, सिक्स्थ जो सब्जेक्ट है वो है advance organic chemistry second, seventh जो सब्जेक्ट है वो है कंप्यूटर एडेड ड्रग डिजाइन, और एट्थ जो आपका सब्जेक्ट है वो है फार्मास्यूटिकल प्रोसेस केमिस्ट्री, ठीक है। तो कुछ ये सब्जेक्ट आपको पढ़ने पड़ेंगे, ज्यादा टिपिकल सब्जेक्ट भी नहीं है। मिड कैम आप पढ़ चुके हैं, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री फर्स्ट सेकंड आप पहले ही पढ़ चुके हैं।
चीजें एक दूसरे से कोरिलेट जरूर करेगी। चीजें जो आप बी फार्म में पढ़ के आए हैं वो यहाँ पे एम फार्म में आपको एक दूसरे से कोरिलेट जरूर करेगी, ठीक है। तो ये मैंने आज 3 सब्जेक्ट आपके साथ डिस्कस किए जिनके साथ आप mpharma में जा सकते हैं। बाकी के अभी भी 7 सब्जेक्ट बचे हैं, 7 सब्जेक्ट अभी भी बचे हुए हैं जिनके साथ आप mpharma कर सकते हैं। तो आज ये पार्ट फर्स्ट हो गया हमारा कि आप mpharma में कौन से सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं, उसका पार्ट फर्स्ट आज इस वीडियो में हमने कंप्लीट कर लिया। बाकी के 2 वीडियो में हम अदर जो सब्जेक्ट्स आपके 7 सब्जेक्ट बचे हुए हैं वो भी कवर करेंगे, ठीक है। जो आपको इंटरेस्टेड लगे आप उसके साथ जाइए, क्योंकि mpharma मास्टर्स में आपको दूसरों की सलाह नहीं लेनी है। 4 साल में आप समझ गए होंगे कि आपका इंटरेस्ट कौन से सब्जेक्ट में है। अगर आपको कुछ इजी के साथ करना है तो आपको ये भी पता चल गया होगा कि इजी कौन सा सब्जेक्ट हो सकता है। अगर आपको कुछ टिपिकल और कुछ यूनिक करना है तो उसके साथ भी आप जा सकते हैं। तो ये आपकी चॉइस होनी चाहिए, किसी अदर पर्सन की चॉइस के अकॉर्डिंग आप mpharma में बिल्कुल भी एडमिशन मत लीजिएगा प्लीज। आप अपने अकॉर्डिंग सब्जेक्ट चूज करके ही mpharma में एडमिशन लीजिएगा। Guys, so thank you so much guys. Video आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में कमेंट करना, वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करना, और आपकी शेयरिंग क्योंकि हमारे लिए बहुत जरूरी होती है। नेक्स्ट वीडियो की अगर आपकी रिक्वायरमेंट है जल्दी से जल्दी तो वो भी बताइएगा। नेक्स्ट सब्जेक्ट मैं कोशिश करूंगी कि एक ही वीडियो में कवर हो जाए, ज्यादा बेटर रहेगा। ओके, उसके बाद एक छोटी सी जानकारी, अगर आप bpharma D.pharma के स्टूडेंट हैं तो हमारी एप्लीकेशन bsppharmacy पे आपको टोटल कंप्लीट नोट्स मिल जाएंगे bpharma और dpharma के, तो जाके आप विजिट कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा। साथ ही साथ लाइव क्लासेस और सारे वीडियो लेक्चर्स हर सब्जेक्ट के, हर ईयर के वीडियो लेक्चर्स भी आपको वहां मिल जाएंगे, एक बार जाके आप विजिट कर लीजिए। Okay, thank you so much guys, मिलेंगे ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।